आज देवशैने कादशी से चातूर मास हुआ शुरू बतादे चातूर मास में सावन, भादर्पद, आश्विन और कार्ती या चार महिने रहते हैं लेकिन अस बार अधिक मास नहीं होने से चातूर मास चार नहीं पाँच महिनों का होगा मांगली कारियों पर लगा विराम 2023 से 19 साल पहले 2004 में सावन में अधिक मास था इस कारण सावन 58 दिन का रहेगा देव शैने कादशी से देव उखने कादशी 23 नवंबर तक 148 दिन का फेस्टिवल सीजन रहेगा जुसमें 97 दिन वरत त्योहार मना जाएंगे माना जाता है कि देव शैने कादशी से भगवान विश्नु विश्राम करते हैं इस साल अधिक मास की वज़े से विश्नु जी चार नहीं पांच महिने विश्राम करेगा बतादे चार जुलाई को 2023 से शिव पूजा का महिना सावन शुरू होगा जो की 31 अगस्त तक रहेगा 18 जुलाई से 16 अगस्त तक अधिक मास रहेगा हिंदी पंच्वांग के हर महिने में सूर्य संक्रांती रहती है यानि की सूर्य राश्री बदलता है लेकिन अधिक मास में सक्रांती नहीं रहती है चातुर मास आग से शुरू होकर 23 नवंबर तक रहेगा बतादें तब तक गुरु पुल्णिमा अधिक मास यानि के 30 दिन रक्षा बंदन गनिश उत्सव 10 दिन, पित्र पक्ष 15 दिन, नवराच्री 9 दिन, दिपोत्सव 5 दिन सहित सत्यानवे व्रत्योहार आएंगे देवशेन एकादशी और गुरु पुल्णिमा के बाद सावन शुरू होगा सावन जो है 4 जुलाई से 31 अगस्त तक दो दो चतूर थियां एकादशी हरियाली अब मवस्य के बाद 30 दिन का धिक मास यानि 18 जुलाई को शुरू होगा जो की 16 अगस्त तक चलेगा 17 अगस्त सावन का शुक्ल पक्ष होगा इसमें नाग पंचमी 21 अगस्त और रक्षा बंदन 30 अगस्त को मनायों जाएंगे और इसी तरह देवशेन एकादशी और गुरु पुल्णिमा के बाद सावन में 49 दिन व्रत्युहार रहेंगे बतादे भादो यानि अगस्त 31 से लेकर 29 सितंबर में 10 दिनों का गणेश उत्सव होगा आँ मवस्या और पुल्णिमा के साथ 28 दिन के व्रत्युहार रहेंगे वहीं आश्विन मास 30 सितंबर से लेकर 28 अक्टूबर तक 16 दिन का पित्रपक्ष 9 दिन की नमरात्वी दशहरा पापा कुंछा एका दशी आमवस्या और शरतपूर्णिमा के साथ 29 दिन के व्रत्युहार मनाएज जाएंगे बताड़े कार्थिक मास यानि की 29 अक्टूबर से लेके 27 नवंबर में 5 दिनों का दिपोट्सा करवाच्वात छट पूजा के साथ 11 दिनों का व्रत्युहार रहेंगे इस तरह 148 दिनों के फेस्टिवल सीजन में कुल 97 दिन व्रत्युहार आएंगे और जानकारी के लिए हमारे साथ पंडित धनजय पांडे सीधा लाइब जुड़ चुके हैं पंडित ची क्या बताना चाहेंगे आज से चातुरमास का किस तरह से धार्मिक महत्व है क्या बताएंगे किस तरह से आराधना इस महिने में की जाती है प्रक्रणप्रणप्रां में चत्तों के लिए सनातन धर्म के लुकों मानने के लिए ब्चार महिने किसी एक तरह स्टान में निवास करते हैं और प्रम्पिधा को इसको नराण को यापने पुरुन देव के मंत्र त्यारी इसकी तो सर्दार उसको चब तब करते रहते हैं देव हुसाइनी एक आठ्षी आहां है हार से भगवान विष्टू चीर सागर में चार महिने के लिए निवास करेंगे लेकिन इस बार सावन दो लगने से एक सावन जो 28 तिंग का बड़ गया है वह एक्ष्ट्रा समय होगा ज्यादा सब्सक्राइब का निवास के लिए इस बीचों में इस जो चितनी भी बर्त होता है तेवार होता है इसमें मांगली कारिज्यादी निशेट कर दिया गया है इस तरह विवार नहीं होगा गिरी परवेश में होगा नभी सरष काम नहीं किया जाता है इस तुल्शिक असुन साथ शाणि में का विवार किया जाता है और उसी ओक्तिन से मांगली काहँ पराहन हो जाता है यक और चीट अभी भागवान सुरी отдел प्रयुण है और वत्वान अगले महनी ज़ुध उसे महना राता है ये आग्वान सुन зад दक्षडायन यह सुर्जवान आ गया है बल्कि दोनों एक मानली का उत्रायन में भी और दक्षडायन में भी लेकिन इसमें सामन पातों और आसमें जिसमें पित्री पक्षित जाजी चुड़ता है यह दो चार महिने पे खास करके हमारा जो शनातन है हमारे बुरू लोग शंत लोग जद्धर्म के लोग शनातन धर्म के लोग एक कोई नियुम धारण कर लेते हैं किसी जगर के जाब के निवास करते हैं एक समय भोजन करते हैं साथ पापित्यादी को परिजाद करते हैं बहुत को दाइत्यादी के परिजाद करते हैं अलग-अलग महिना में अलग-अ तो प्रवान के विदान है। अलग अलग बसको क्या खाएं और ना खाएं। इस अब हमारे सरातन से पैदिक रिपीश से हमारी परंपरा में चुड़ा हुआ है। कि भगवान जब शेयर काल में हो, उनको ज़ाने के लिए उस्तिष में कुछ नहीं किया जाता है। भगवान खुद ही अपने नक्षत्र के रिषी से इसाथ है। भगवान होते हैं। इसमें कौच ही तूड़ जाता है। हमारा बद्री के राख शेत्र का पट खुलता है और पट पंद होता है। हम्लोग नहीं के पुल्ट घान ने के बमось 10% कराते हैं। हम्लोग आणी करते हैं। तुर्शी के बाला भगवान उस्तिषय मरबढ़ की जाती है। तुर्शी एक्ष्यान और प्रेम की पतीक है कि चार महीना से तुर्पमाँ से हम अचे लेकर करके मुख सक्षी प्राप्ती की आतरा कराता है जाकी रही भावना जैसी प्रभुपूरत देखी सिंद्धे की जो अब इस भाव से तरी हली विश्टू का नराण किसी एक पस का न जाता है वो हर महीना हो सकता है इस वाव सावन महीना अधिक मास में आया है भुले बावा का तिन अधिक मास में आया है आपको शिवरात्री पूजन करती है हर महीने की सावन का जो पूजा है महादेव का पूजन है हर देवधाव का एक्ष्य पूजन किया गया राम रोनी घंयौ शिव्राक्रि बलकि महांद्व और भग veces होगा इस पार तो भगवान का 56 दिन का महद्व के अधिक मास में स सवांदो होने के कारण और भगवती के जो कुज्द कि छेवन में नवधा वस्ती के रूट में होता है ध्रुटाएं के नो दिन भी आ गया एक दिन दिकटी का जेन्पु सर्प है प्रम्मोप्खबालन करता है जेन्पिवास तहर और यानि प्रमचारी रहता है पिर जीवन में वालकाल होता है सुंदर्पा होती है पिर ताम्द की शुकवरती है पिर संदती के प्राप्ति की जाती है इसके जिवन पैसे कुछ है महागोणी में शिर्थी दात्री में पार के शिक्ति है इसकुर्ट पार्थ में नौधा वक्ति के नौव देवी का भी पूर्थ निगा भी दान है पंडिजी तमाम जन कारी के लिए अपको अब बहुत बहुत धनेवाद जैसे हो मेने पांच महीनों का अधिक वा rating के दोरान कोई भी मंगलिक कारीय नहीं किये जाएंगे बीज़ हुआ झाल झाल